Hi everyone and welcome back to my channel Reshine, where we talk about fashion, beauty, lifestyle, healthcare and much more. आज के video के थंबनेल से आपको पता चल ही गया होगा कि हम किस topic पर बात करने वाले हैं। आज हम बात करेंगे cholesterol पर, इसके बढ़ने के क्या कारण हैं और इसे कैसे कंट्रोल में किया जा सकता है वो भी शेयर करूंगी और साथ में दिखाऊंगी प्रूफ कि कैसे मेरी मॉम ने थ्री मंथ में ही अपना cholesterol control कर लिया। तो बिना टाइम को वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं आज का video. पर उससे पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे channel पर पहली बार आ रहे हैं तो मेक श्योर कि channel को subscribe ज़रूर कर लें और साथ में bell icon press ज़रूर करें, जिससे आने वाली मेरी हर video की नोटिफिकेशन आपको मिल सकेगी। Now let's start the video. सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए cholesterol आखिरकार है क्या और इसका क्या फंक्शन है हमारी बॉडी में। तो cholesterol एक चिपचिपा तैलीय पदार्थ है जो हमारे लीवर से निकलता है।
ये हमारी सेल समेत शरीर के सभी भाग में पाया जाता है। Cholesterol हमारे शरीर में vitamin D, hormones और बाइल का निर्माण करता है, जो कि फैट के डाइजेशन में हेल्प करता है।
Basically 70 to 80 percent of cholesterol हमारा लीवर बना लेता है और 20 परसेंट हमें हमारे फूड से मिलता है। Cholesterol दो तरह के होते हैं, एलडीएल जिसे हम लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन कहते हैं और बैड cholesterol के नाम से भी जानते हैं, और दूसरा होता है एचडीएल जिसे हम हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन या गुड cholesterol के नाम से जानते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि cholesterol के इतने सारे फंक्शंस हैं तो गड़बड़ कहाँ पर होती है। गड़बड़ तब होती है जब ये cholesterol आपके ब्लड वेसल्स में जमने लगता है और आपके ब्लड फ्लो का रास्ता ब्लॉक करता है, ब्लॉकेज शुरू हो जाती है और हार्ट अटैक के चांसेस बढ़ जाते हैं। Cholesterol बढ़ने का मेन रीज़न है आपकी lifestyle और आपका खान पान, आपका सिटिंग वर्क बहुत ज़्यादा होना, एक्सरसाइज ना करना और खाने में बहुत ज़्यादा नॉनवेज खाना, फ्राइड फूड, फैटी फूड और तले भुने खाने से और अल्कोहल के कंजप्शन से और smoking. Smoking is the main reason जिससे आपकी नसें सिकुड़ती हैं, श्रिंक होती हैं और जिससे ब्लॉकेज का चांसेस बढ़ जाते हैं और हार्ट अटैक के भी। आपको बता दूं आपकी जानकारी के लिए कि किसी भी plant based food में cholesterol नहीं होता है, उसमें ट्राइग्लिसराइड्स होते हैं, जबकि नॉन वेज फूड में आपके cholesterol भर भर के होते हैं।
क्योंकि मिल्क भी एनिमल से प्राप्त होता है, इसलिए मिल्क और उससे बने प्रोडक्ट्स में cholesterol बहुत अधिक मात्रा में होता है।
Cholesterol बढ़ने का एक और मेन रीज़न है, वो है स्ट्रेस। स्ट्रेस तो इतना बुरा है कि वो आपके हार्ट के साथ साथ बॉडी के हर पार्ट पे भी बहुत बुरा इफेक्ट डालता है। तो ये कुछ रीजंस हैं जिनकी वजह से cholesterol लेवल आपकी बॉडी में बहुत ज़्यादा हाई हो जाते हैं। अब बात करते हैं वो diet की और tips की जिन्हें फॉलो करके मेरी मॉम ने अपना cholesterol थ्री मंथ में ही कंट्रोल कर लिया। तो सबसे पहले आप ये रिपोर्ट देखिए, मैं यहाँ पे लगा दूँगी कहीं पे, तो उनकी रिपोर्ट देखते हैं।
जनवरी में ये रिपोर्ट करवाई थी जिसमें मेरे मॉम का टोटल cholesterol 245 है, जो कि बहुत हाई है, और ट्राइग्लिसराइड्स 170 हैं, जबकि नॉर्मल 150 से कम होना चाहिए। और एलडीएल इसमें देखेंगे तो ये 187 है, जो कि 100 से कम होने चाहिए। तो आपने देखे हैं सारे ही लेवल इतने हाई हैं।
और ये थ्री मंथ बाद की रिपोर्ट करवाई है जिसमें टोटल cholesterol 128 है, ट्राइग्लिसराइड्स 109 है जो नॉर्मल रेंज में आ चुके हैं, एलडीएल भी 67 है जो कि पहले 187 था। तो आपने खुद देख सकते हैं कि सारी वैल्यूज़ कितनी नॉर्मल है।
तो इन्हें कैसे कंट्रोल किया तो वो tips मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। डाइट प्लान शेयर करने से पहले आपसे एक बात बोलना चाहूँगी कि हर किसी की बॉडी अलग होती है, प्रॉब्लम्स भी सेम नहीं होती हैं, तो बॉडी का रिस्पॉन्ड करने का तरीका भी अलग होता है। ज़रूरी नहीं जितने टाइम पीरियड में मेरी मॉम की जो रिपोर्ट के रिज़ल्ट्स आए थे उतने ही टाइम पीरियड में आपको भी रिज़ल्ट्स मिले। हो सकता है टाइम कम भी लग सकता है और ज़्यादा भी लग सकता है, क्योंकि मेरी मॉम को डायबिटीज़ नहीं थी, उन्हें बीपी की प्रॉब्लम थी, लेकिन उसके लिए कोई मेडिसिन नहीं लेती थी वो। उन्होंने सिर्फ अपने खाने में से जो ये नॉर्मल सॉल्ट होता है उसे हटा के सेंधा नमक का इस्तेमाल किया। और अगर आपको डायबिटीज़ है और बीपी भी है और साथ में cholesterol भी है, तब मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप एक अच्छे न्यूट्रिशनिस्ट से proper diet plan, personalise diet plan जो होता है उसे फॉलो करें। Because मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ, तो आप याद रखें कि जब भी आप अपना डाइट प्लान बनवाएं तो एक न्यूट्रिशनिस्ट से अपनी प्रॉब्लम्स के अकॉर्डिंग ही प्रिपेयर करवाएं। तो कुछ tips हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूंगी, जिसे फॉलो करके मेरी मॉम ने बहुत ईजिली इन थ्री मंथ्स में अपना cholesterol control किया। तो क्या है वो tips, चलिए देख लेते हैं।
टिप नंबर वन है अवॉइड डेयरी प्रोडक्ट्स। किसी भी प्रकार के दूध से बने प्रोडक्ट्स नहीं खाना है, जैसे कि दूध, दही, पनीर, छाछ, चीज़ और बटर। सेकंड है आप अपनी डाइट में हरी सब्जियां, सिट्रस फ्रूट्स, नट्स और फ्लेक्स सीड्स ज़रूर इंक्लूड करें। नंबर थ्री है नॉन वेज फूड ना खाएं, इससे परहेज़ करें। नंबर फोर अल्कोहल और स्मोकिंग से दूर रहें। और लास्ट है रोज़ सुबह और शाम आधा घंटा एक्सरसाइज या वॉक ज़रूर करें। अब चलते हैं अपने डाइट प्लान की तरफ।
दिन की शुरुआत मेरी मॉम मेथी दाने के साथ करती थी। उसे एक रात पहले आधे ग्लास पानी में एक छोटी चम्मच मेथी दाने को भिगो कर रख देती थी। फिर नेक्स्ट मॉर्निंग उसी पानी को वो सुबह खाली पेट पी लिया करती थी और साथ में उस मेथी दाने को चबा चबा कर खा लेती थी। डेढ़ महीने तक उन्होंने मेथी दाने का पानी पिया, लेकिन मेथी दाने का टेस्ट थोड़ा सा कड़वा होता है, तो डेढ़ महीने बाद उन्होंने अर्जुन की छाल का पानी पीती थी। अर्जुन की छाल का पानी कैसे पीते हैं वो मैं आपको बता देती हूँ।
ये अर्जुन की छाल है, इसका पाउडर मार्केट में मिलता है, आप उसे भी ले सकती हैं एक छोटी चम्मच। इतनी अर्जुन की छाल को आप एक ग्लास पानी में अच्छे से धीमी गैस पर उबालें। जब ये पानी आधा रह जाए तब इसे ठंडा होने के लिए रख दें और रूम टेम्परेचर पे आने पर इसे छान कर पी लें।
इसे रोज़ सुबह खाली पेट पिए, ये आपके cholesterol को कम करने और ब्लॉकेज को खोलने में हेल्प करता है।
फिर एक घंटे बाद वो चार बादाम, दो अखरोट और एक छोटी चम्मच अलसी का सेवन करती थी, इससे कि उनकी बॉडी में गुड cholesterol की मात्रा बनी रहे और बैड cholesterol को कंट्रोल करने में हेल्प होता है। फिर उसके बाद वो अपना ब्रेकफास्ट करती थी। ब्रेकफास्ट में वो कभी ढोकला ले लेती थी, पोहा या फिर डोसा सिंपली अप लेती। फिर 10 से 11 बजे के बीच यानी कि मिड मॉर्निंग स्नैक्स में वो अपने पसंद का कोई एक फ्रूट लेती थी, चाहे वो पपीता हो या सेब हो या अमरूद हो, क्योंकि उस टाइम पे अमरूद आ रहे थे तो वो सीजनल फ्रूट लेना पसंद करती, अपनी पसंद का कोई एक फ्रूट लेती थी वो। देन उसके बाद 12 बजे के आसपास वो अपना सैलेड लेती थी। सैलेड पर मैंने एक पूरा video बनाया हुआ है, उसे आप चेकआउट कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। तो वो अपना एक बोल सैलेड लेती थी जिसमें उनका गाजर, चुकंदर, प्याज, थोड़े से स्प्राउट्स ये सब हुआ करते थे। देन दो बजे के आसपास उनका लंच होता। लंच में वो कोई भी कॉमन सब्ज़ी, जो हरी सब्ज़ी हो या कुछ भी बना हो घर में, वो लेती थी और साथ में कोई दाल और दो चपाती। ये उनका लंच का मेन्यू था। सब्ज़ी को बनाने के लिए किसी भी तरह का फैंसी ऑयल को यूज़ नहीं किया गया है, सिर्फ और सिर्फ मस्टर्ड ऑयल को यूज़ करते हैं हम। तो आप भी कोशिश करें कि अपना खाना मस्टर्ड ऑयल में पकाएं। इवनिंग टाइम में मैं उन्हें कभी या तो खजूर खाने के लिए दो तीन देती थी, या फिर वो नारियल पानी पीती थी, या फिर उनके लिए ड्राई रोस्ट करके मखाने दिया करती थी। तो ये इवनिंग के ऑप्शंस थे उनके लिए। और इवनिंग में शाम के छः से सात बजे के बीच वो एक घंटा डेली रेगुलर वॉक किया करती थी, जिससे उनकी फ़िज़िकल एक्टिविटी बनी रहे। और डिनर टाइम पे वो अपनी कोई अपनी पसंद की दाल लेती और साथ में थोड़ी सी वेजिटेबल्स लेती सौटे की हुई, और दो चपाती अपनी वो इवनिंग टाइम में भी लेती थी। और खाना खाने के एक घंटे बाद वो एक कप ग्रीन टी लेती थी, जिसमें आधा चम्मच नींबू का रस और एक चम्मच शहद डाल के वो डेली पिया करती थी। तो थ्री मंथ्स तक मेरी मॉम ने ये स्ट्रिक्टली डाइट फॉलो करी, जिसमें वो कम्प्लीटली वीगन डाइट रही वो। और उन्होंने जैसे चपाती है तो वो चोकर युक्त आटे की बनी हुई रोटियां खाती, और प्रोटीन के लिए वो ड्राई फ्रूट्स जो नट्स हैं, सीड्स हैं वो लेती, दालें लेती थी और ग्रीन हरी पत्तेदार सब्जियां खाती, सैलेड ज़्यादा लेती थी। तो ये उनके मेन कुछ पॉइंट्स थे जो वो फॉलो करी, उन्होंने बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो किया। अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं और आप बिल्कुल भी बिना नॉन वेज के नहीं रह पाते तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप एग्स में उसका येलो पार्ट हटा के एग वाइट ले सकते हैं। और अगर आप मीट बहुत ज़्यादा खाने के शौकीन हैं तो आप बीफ और मटन की जगह आप चिकन ले सकते हैं, और चिकन से भी बेटर ऑप्शन है कि आप फ़िश ले सकते हैं। लेकिन मैं तो कहूँगी कि अगर आपको अच्छे से अपना cholesterol जल्द से जल्द घटाना है तो आप नॉन वेज डाइट को फॉलो ना करें। आज के video में बस इतना ही। उम्मीद है आपको हमारा आज का video पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो video को लाइक और शेयर करना ना भूलें और साथ में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अपने परिवार वालों का, अपने प्रियजनों का ख्याल रखें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं मिलती हूँ आपसे अगले video में, तब तक के लिए बाय बाय, कीप शाइनिंग।